तो भारत और न्यूजीलैंड के बीच में कल इंदौर में तीसरा एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच खेला जाएगा और यह सबसे इंपॉर्टेंट हमारे लिए मैच होगा, जिसके बारे में कई दफा हमने SPORTS TALK पर चर्चा भी की है, क्योंकि rohit sharma की देखरेख में, rohit sharma की कप्तानी में भारतीय टीम के पास में गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि हम वर्ल्ड नंबर वन टीम बन सकते हैं अगर न्यूजीलैंड को हमने इंदौर में भी हरा दिया। और हमारा ट्रैक रिकॉर्ड भी इंदौर में काफी अच्छा है। लेकिन आपको एक चीज बता दें कि team india जो है वो आज फुल फ्लेज्ड अभ्यास करती हुई नजर आएगी, यानी कि आफ्टरनून में भारतीय टीम का आज प्रैक्टिस सेशन है। सभी खिलाड़ी आज के प्रैक्टिस सेशन में हिस्सा लेंगे। ऑप्शनल प्रैक्टिस सेशन नहीं है, यानी कि सभी प्लेयर्स आएंगे और तभी जाकर आपको पता चलेगा कि क्या team india कुछ परिवर्तन करने जा रही है या नहीं जा रही है। बाकी कोई भी इंफॉर्मेशन आएगा तो मैं जरूर आपको बता दूंगा, लेकिन इतना तय है कि इट मे बी पॉसिबल कि umran malik की टीम में एंट्री हो सकती है, लेकिन यह भी बड़ा मुश्किल है कहना कि क्या उनकी एंट्री shami या siraj की जगह पर होगी, क्योंकि ये मे बी पॉसिबल हो सकता है कि भारतीय टीम इस बार रिस्क न ले और शार्दुल ठाकुर की जगह पर umran malik को टीम में इंक्लूड करे, क्योंकि भारतीय टीम के लिए बहुत अहम मैच है। सीरीज हम जरूर जीते हैं, दो शून्य की हमने जरूर बढ़त बनाई है, लेकिन मेन जो हमारा टारगेट है वो है वर्ल्ड नंबर वन बनने का। और वर्ल्ड नंबर वन बनने के लिए आपको तीसरा मैच किसी भी हाल में जीतना पड़ेगा। इसीलिए सबसे अहम मैच है जहां पर कि हो सकता है कि team india umran malik को टीम में मौका दे दे। rohit sharma की यह सोच हो सकती है। साथ ही साथ हमें यह भी देखना होगा कि क्या भारतीय टीम बैटिंग ऑर्डर में कुछ चेंजेस करने जा रही है, क्या team india कुछ, यू नो, रजत पाटीदार जैसे प्लेयर को मौका देने जा रही है। यह प्रैक्टिस सेशन में ही पता चलेगा। तो अपडेटेड इंफॉर्मेशन ये है कि आज team india का आफ्टरनून में प्रैक्टिस सेशन है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी आज कोई ना कोई आएंगे और वो बता पाएंगे आपको कि किस तरीके से team india इस मैच को ले रही है और क्या हम कल वर्ल्ड नंबर वन बनेंगे। तो आप लगातार SPORTS TALK के साथ बने रहिए, क्योंकि team india को वर्ल्ड नंबर वन बनाना है। तो इसी तरीके से ये हर एक इंफॉर्मेशन मैं आपके साथ में शेयर करता रहूंगा। और जैसे कि बताया कि आज भारतीय टीम का फुल फ्लेज्ड अभ्यास सत्र है, तो यहां पर virat kohli से लेकर सभी प्लेयर आज अभ्यास में हिस्सा लेते हुए नजर आएंगे। क्या युजवेंद्र चहल को team india मौका देगी, इस पर भी नजर बनाकर रखिएगा। कोई भी इंफॉर्मेशन आएगी मैं आपके साथ में शेयर कर दूंगा। Till then have a great time.